साथियो नमस्कार इस वीडियो में समपुर्ण भुगोल से टॉप 1000 महतपुर्ण प्रस्ण को देखने वाले हैं कमपटीशन के इतिहास में पिछले 20 बरसों में भुगोल से जितने भी प्रस्ण पूछे गए हैं उन सभी प्रस्ण को इस कलास में सामिल किया गया है आप अगर इन में से किसी भी एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो 100% गारेंटी है कि यह वीडियो देखने के बाद आपका एक भी प्रस्ण भुगोल से नहीं छूटेगा तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं उससे पहले बता दे कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी क्योंकि कम्पटीशन से रिलेटेट जीके जीएस का मोस्ट इंपोर्टेंट और सेलेक्टेड कोस्चन आपके लिए लेकर हम आते रहते हैं पहला प्रस्ण है प्राचीन भारतिये भोगयुक मानेता के अनुसार भारत वर्स किस दूइप का अंग था? भारत के लिए किस भाषा में किया गया? तो सरपर्थम इंडिया सब्द का प्रयोग भारत के लिए ग्रिक भासा में किया गया किस भासा में किया ग्रिक भासा में अगला प्रसने भारत विश्वत रिखा के उत्तर में इस्थित है अभी हम नीचे में मैप परी से डिटेल में देखेंगे तो भारत विश्वत रिखा क मिनट से लेकर 97 डिगरी 25 मिनट पुर्वी देसांतर के बीच भारत इस्थित है भारत की इस्थिति आप यहां पर मैप पर देख लीजिए आठ डिगरी चार मिनट से लेकर 37 डिगरी छे मिनट उत्री अक्षान्स के बीच भारत सथ में 68 डिगरी 27 मिनट से लेकर 97 डिगरी 25 मिनट तक पूर्वी देशांतर के बीच भारत क्या है इस्तित है भारत का उत्तर से दक्षिन की लंबाई 3214 किलोमेटर है और इसका पूरब से पस्चिम की लंबाई 233 किलोमेटर है कितना है 233 किलोमेटर आप यहां पर भारत की इस्थिति ग्लोब पर देख सकते हैं भारत कहां इस्थित है तो भारत इस जगा पर इस्थित है और आपका यह क्या है विश्वत तरीखा है तो भारत किस गुलार्द में है उत्री गुलार्द में इंडिया क्या है इस्थित है अगले प्रस्न की तरफ चलते हैं उत्री घुलार्द में इस्तित्क है भारत की आखिरती चतुस को नीए है नेक्ष परसने छेतरफल के दृष्टी से भारत विश्व में सात्मे तर्था जन्जेंख्या के दृष्टी最 Disney से दूसर्फ है कमा अस्थान पर दुसरे अस्थान पर अगला प्रस ने भारत का च३ से पिटना है तो भारत का च्याथर पहलेisen 있어요 तो 324 किलो मेटर र भारत की पुर्भ से पस्चिम तक की लोंबाही है Pawरत का पुर्भ से सीमा की लंबाई नो भारत में कितने राज समुद्र तट्रेखा में है तो भारत का कुल नौ राज जो जो है उस समुद्र तट्रेखा से क्या है सटा हुआ है आप देख सकते हैं गुजरात, महराष्ट गुवा, करनाटक, केरल, तमिलनाडू आनपर्दिस, उरिसा और पस्चिम मंगाल कहां से सटा हुआ है समुद्र तट्र से सटा हुआ है अगला प्रसन है किस राज की तट्रेखा सबसे लंबी है तो गुजरात की तट्रेखा क्या है सबसे लंबी है अगला प्रसन है कौन सी अक्छांस रेखा भारत के मध्ध से होकर गुजरती है तो करकरेखा भारत से मध्ध के भारत के मध्ध से होकर क्या करती है गुजरती है अगला है भारत की कितने राजियों करकरेखा से गुजरती है तो भारत का कुल आठ राजियों से करकरेखा गुजरता है वो आपका है मिजोरम, तिरपूरा, पस्ची मंगाल, जारखन, चतिसग इंद्रा पॉइंट कौन है इंदरा पॉइंट और भारत की की मुख्य भूमी को रामे सुरम दूइप से कौन अलग करता है तो यह चंबल चैनल क्या करता है पंबन चैनल अलग करता है कौन करता है पंबन चैनल अगला प्रसने आदम का पूल किन दो देसों के मधिस्तित है तो आदम का पूल भारत और स्रिलंका के बीच इस्तित है अगला है दीब एक एवल झोटान अन्दमान के बीच इस्तित है ॉगला परस बैस स्रिलंगा को भारत से प्रथक करती है सिरलंगा को भारत को सिर्लंगा को भारत से प्र Ts wy blindly कौन duck and. अगला परस ने भारत और पाकिस्तान के बीच अंतराष्टी सीमा किस के द्वारा सीमा अंकित की गई है तो रेड क्लिफ लाइन कौन से है रेखा रेड क्लिफ लाइन अगला परसने भारत की सबसे लंबी अंतराष्टी सीमा किस देश के साथ है तो यह सबसे जादा है बंगलादेश के साथ क किस नाम से जाना जाता है तो यह जाना जाता है कुरो मंडल के नाम से जो पूर भी समुदरी तट है इंडिया का को कुरो मंडल के नाम से जाना जाता है अगला प्रसने लक्ष दूइप समू के दूइपों की उत्पत्ति किस परकार हुई तो यह परवाल दूइप है क्या है से इसकी क्या हुई उत्पत्ती हुई अगला प्रसने नियुमुर्दूइब कहा है तो नियुमुर्दूब बंगाल की खारी में इस्तित्य अगला है सुटन तरता से पुर्व कौन सा भारती है छेतर काला पानी के नाम से जाना जाता था तो अंडमान निकोबार दूइब और स्रिलंका के मधिस्तित है तो रामे स्वरम भारत और स्रिलंका के मधिस्तित है थार मरूभूमी कहां इस्तित है तो थार मरूभूमी राजस्थान में इस्तित है अगला परसने दक्षिन गंगोत्री क्या है दक्षिन गंगोत्री अंटार्टिका में अस्थापित भारति है ना अंगले परसन की तरप चलते तो बरतमान समय में भारत के किस अस्थान को सफेध पानी के नाम से जाँड़ता है अगला पशन है वहाद का जुरुबा नगर का जाता है को कच्चितression को है जिस पर चीन का अधिकार है क्या कहलाता है तो इसे अकसाई चीन कहा जाता है क्या कहा जाता है अकसाई चीन भारत का एक मातर सीत मरूँ अस्थल है तो कौन सा है वो लद्दाक है कौन है लद्दाक अगले परसन की तरफ चलते हैं तो किस भारती राजी की सीमा सरबाधी के रा भारत अवस्तित है तो पहले हम ने जिकर किया 8 डिगरी 4 मिनट से लेकर 37 डिगरी 6 मिनट उत्री एक चास और यहां पर तसाद इसांतर में अर्शट डिगरी 7 मिनट से लेकर 97 डिगरी 25 मिनट पुडवी दिसांतर के बीच में क्या है इंडिया इस्तित है भारत किस गुलार्द में है तो उत्री और उत्तर पुडवी गुलार्द या उत्री गुलार्द बोल सकते हैं इंद्रा पॉइंट किस की दक्षी इंतम नोक है अंडमान निकोबार्द दिपसमू की दक्षी इंतम नोक है नेक्ष है भारत की सबसे बरी सुरंग जबाहर सुरंग किस राजी में अबस्तित है तो यह आपका जम्मू कस्मीर राज में अबस्तित है जम्मू कस्मीर राज में अबस्तित है अगला है पटकाई की पहारिया भारत को अलग करती है तो मयानमार से भारत को पठकाई की पहारिया क्या करती है अलग करती है अगला परस ने भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा निरधारन किस ने किया तो सर्ज सिरिल जॉन ड्रेड कलिफ ने किया अगला परस ने कौन सा राज तीन तरप से बंगला देश किस से घिरा है तिنتिरपूरा में बंगलादेस से घिरा नेक्ष डुर्ण्ड लाइन यह भी देश ओके बीच की सीमा तो पाकिस्टान और भारत पाकिस्टान ओर अफ़ानिस्तान के बीच की सीमा को क्या कहते हैं डुरạूनलाइंग कएूणDasć भारत के किस भाग में बैरन्जुअला मुके दृप इस्तित है तो अन्दमान दृप समू में बैरन्जुअला मुके दृप क्या है इस्तित है अगला प्रस्न है आदा कौन से भारती है राज में पराता काल में सुर्ज की केरने सबसे पहले पड़ती है तो जो सबसे पूर्बी राज होगा उसी में परेगा तो अरुनाचल परतिस है भारत की किस परदेश की सीमा ये तीन देशो करम से नेपाल, भूटान, एवंश चीन से मिलती है तो वो किसकी मिलती है वो आपका सिक्किम की मिलती है अगले परसन की तरफ चलते हैं अगला परसन है भारत की उतरी सीमा पर इस्तित परवत है हिमाले हिमाले परवत एक मुख्य परकार का वलित परवत है या इसे नविन मोरदार परवत भी कहा जाता है अगला परसन है भारत म कौन सी प्रवस्रेनी नविंतम है तो हिमाले को नविंतम प्रवस्रेनी के में रखा गया है भारत का सर्बोच प्रवस्थिखर है कंचन जंगा कौन सा है कंचन जंगा अगला प्रसन है हिमाले की उत्पत्ति किस भूसन्नती से हुई तो टेथी भूसन्नती से हुई थी हिमाले का पाद प्रदेश किस नाम से जाना जाता है तो इसे सिबालिक के नाम से जाना जाता है अगला है नंदा देवी इस्तित है उतरा खंड में नंदा देवी इस्तित है बद्रीनात अबस्तित है तो कुमाव हिमाले में बद्रीनात अबस्तित है कौन सी परबत चोटी संसार की द कि नेपाल हिमाले किस हेमाले चोटी को सागर माथा कहते हैं तो माउंट ओबरेश्ट को सागर माथा कहा जाता है अगला परसने सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमाले की कौन सा अप्रादेशिक विभाग इस्तित है तो सतलज एवं काली नदियों के बीच कुमाव हिमाले इस्तित है नेक्स्ट है लगू हिमाले स्रेनी को धालो पर मिलने वाले छोटे घास के मैदानों को उत्राखन में क्या कहा जाता है तो इसे बुग्याल एवं पयार कहा जाता है अगला परसने हिमाले की स्रेनी में मिलने वाली संकीन तथा अनुधैर लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है ते इसे दुन के नाम से नाम से जाता है किस नाम से जाना जाता है दुन के नाम से अगला परसने लगू हिमाले स्रेनी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छो प्राप्त की गई तो 1903 में विजय प्राप्त की गई अगला प्रसंद नंदा देवी चोटी है तो कुमाई हुमाले का एक भाग है नंदा देवी चोटी अगला प्रसंद देख लिजे हिमाले परबत की एक स्रेनी अरा कानियोमा कहां इस्तित है ये मयानमार में इस्तित है नेक्स्ट है कुलू घाटी किन किन परवस्रेनियों के बीच अवस्तित है तो धौला धर तथा पीर पंजाल के बीच अवस्तित है नेक्स्ट है उत्रा खंड का सबसे उचा परवस्तित है तो नंदा देवी कौन सी है नंदा देवी हिमाले का दूसरा सबसे उचा परवस्तित आपकर कंचन जंगा भारत की किस राजी में वस्तित है यह सिक्की में वस्तित है कंचन जंग कहा है सिक्की में वस्तित है नेक्स्ट है सबसे प्राचीन परवस्रेनी कौन सी है तो अरा बली सबसे प्राचीन परवस्रेनी में आता है अगला प्रस्ण है भारत में कौन सी परव पश्चमी घाट क्या है एक भरंस का कार को क्या कहा गया है पश्चमी घाट कहा गया है नेक्स कोश्चन है किस परवत माला को सहयाद्री के नाम से जाना जाता है तो पश्चमी घाट को सहयाद्री के नाम से जाना जाता है अगला है प्रायदुपिय भारत में उच्टम परवत चोटी है ता अनामूदी कौन है अनामूदी लेक्षे पुडवी घाटेवं पश्मी घाट परबस्रेनियों को सम्मिलन अस्थल किया कहते तो इसे निलिगरी पहारी कहा जाता है अगला है भारत के सबसे दक्षिनी भाग में इस्तित पहारियां कौन सी है तो वो कार्डेमम है पुडवी घाट परबस्रेनी का सरवज सीखर है महंद्रगीरी परबत कौन सी है महंद्रगीरी परबत अगला है काडेमम पहारी कहां अबस्तित है तो यह आपका किरल में अबस्तित है काडेमम पहारी कहां अबस्तित है तो यह किरल में अबस्तित है अगला प्रस्ण है गि गानमार के बीच सीमा निर्धारन करने वाले तीन प्रवस्रीनिया है। खासी , पटकाई तथा अरकान योमा। कौन है असे है अगला परस्ण है शोटा नागपュर पठार की सबसे उंची प्रवस्राइट कौन सी है तो वो पारसनात है। कौन है पारसनात धूब कर चोटी इस्तित है तो सत्पूरा दिंज में धूब कर चोटी इस्तित है आराबली स्रेनी किस राजी में इस्तित है तो आराबली स्रेनी राजस्थान राजी में इस्तित है हिमाले के सरबुच सिखर माउंट एबरेस्ट की उचाई कितना है तो आठ गुरु सिखर चोटी इसतित है अगला है सेवराए पाहरिया कहां वस्तित है आवस्तित है सेवर्य पाहरिया तमिलनाडों में अवस्तित है नेकिक ही माले की सबसे पुर्भी चोटी कौन सी हुंद है और निकोमार दूसे चोरटे को आर्यों ने भारत में किस दर्रह में साथ आरे भा संनल क्या हुए थे पण्सकिया है उब þे जबाहर सुरंग नाय नाम किस प्रख्रतشر प्रवतिय को planning गया है यह अगला प्रसंद यागा है अगला प्रस्ण है हिमाचल प्रदेश में इस्तित है तो सिप किला दर्रा हिमाचल प्रदेश में इस्तित है पिपली दर्रा घाट दर्रा किस प्रवती भाग में इस्तित है तो यह अरावली भाग में इस्तित है जोजीला दर्रा सिरनगर और ले को जोड़ता है पाल घाट द मिलनाडू को पालगाड दर्रा जोड़ता है तूजू दर्रा भारत को किस राज़े से जोड़ता है तो यह महनमार को जोड़ता है नाथुला दर्रा किस राज़े में इस्थित है तो सिक्किम में इस्थित है नेक्टे बोमडिला दर्रा भारत के किस राज़े में इस्थित है यह अरम नाचल परदेश में इस्तित है अगला परसन देखन देखली ज़िजिए आप परदेश के साथ जोरने वाला परवतीय मारग है ते हमयनमार को जोरने वाला परवतीय मारग है नेक्स्ट है खैबर का दर्रा कहा है तो ये पाकिस्तान में है कहा है पाकिस्तान है अगला है बुर्जीला तो था जो जीला दर्रा किस राजी में इस्तित है तो ये दोनों जम्मु कस्मीर राजी में इस्तित है अगला परसन देख लीजिए आप कि पाल घाट के इनकेमद इस है हिमाले पार की नदिया है तो ब्रहंपुत्र सिंदू और सतलत तीनों क्या है हिमाले पार की नदिया है नेक्ष्ट है भारत की ब्रहत्तम नदि कौन सी है तो भारत में सबसे जो बिस्तारित नदिया वो गंगा है गंगा नदि को बंगला देश में किस नाम से जाना जाता है गंगा अब ब्रहंपुत्र की सिवक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है तो ये मेगना के नाम से जानी जाती है अगला प्रसन है सुन्दरबन का डिल्टा कौन सी नदी बनाती है तो ये गंगा ब्रहंपुत्र नदी मिलकर सुन्दरबन की डिल्टा को क्या करती है बनाती है अब रुनाचल प्रदे से होकर भारत में प्रवेस करती है अगला हिबिसो का सबसे बड़ा नदी माजुली का निर्मान करने वाली नदी कौन सी है तो वो आपका ब्रहंपुत्र नदी है कौन सी है ब्रहंपुत्र नदी कौन सी नदी दक्षिन से उत्तर की और परवाहित होती है तो यह बेतबा नदी है किस नदी को बिहार का सोक कहा जाता है तो कोसी नदी को बिहार का सोक कहा जाता है तो कोसी नदी का नाम प्रारंवे क्या था अरुन नदी था अगला प्रसने किस नदी को उरिसा का सोक कहा जाता है तो महा नदी को उरिसा का सोक कहा जाता है निक्ष कोस्चाने इंदौर के समीप इस्तित जन जना पाव पहारी का सुरोत है तो चंबल नदी का सुरोत है निश्टे कौन सी नदी भेरा घाट के समिप कपिल धरा जल परपात का निर्मान करती है तो नर्मदा नदी कपिल धरा जल परपात का निर्मान करती है अगला है कौन सी नदी ज्वार नद मुक का निर्मान करती है अगला है महा नदी नर्मदा त नदी है निक्षे दक्षिन भारत के नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी यह गोदावरी नदी सबसे लंबी नदी है नेश्ट है किस नदी को बिर्द गंगा के नाम से जाना जाता है तो गोदावरी नदी को बिर्द गंगा के नाम से भी जाना जाता है अगला परसने गो अगले प्रसन की तरफ चलते हैं अगला प्रसन है इंडो ब्रह्मा है तो इंडो ब्रह्मा एक पौरानिक नदी का नाम है किसका नाम है पौरानिक नदी का अगला है दामोदर नदी निकलती है दामोदर नदी छोटा नागपूर पठार से क्या होती है निकलती है अगला है विश्व का ब्रहत्तम डिल्टा निर्मित होता है विश्व का ब्रहत्तम ब्रहम्पुत्र नदी की उपनदी है अगला प्रस्ण है सोन और नर्मदा नदी निकलती है तो सोन और नर्मदा नदी अमर कंटक पहारी से क्या होती है निकलती है अगला है प्रायदूपिय भारत की सबसे बरी नदी कौन सी है प्राय दूपिय भारत की सबसे बरी नदी आपका गोदावरी नदी है कौन सी है गोदावरी नदी अगले प्रस्न की ओर चलते हैं नर्मदा नदी का अधिकांस भाग भारत के किस राज में बहता है तो नर्मदा नदी का अधिकांस भाग मध्य परदेश राज में बहता है किस राज में मध्य परदेश राज में भारत में डिल्टा बनाने वाली नदिया है तो भारत में डिल्टा बनाने वाली नदिया कावेरी गंगा और महानदी है कौन सी है कावेरी गंगा और महानवी अगला प्रस्न है कहां भागी रती और अलकनन्दा मिलकर गंगा बन जाती है तो भागी रती और अलकनन्दा मिलकर देपरियाग में गंगा बन जाती है अगला प्रस्न है सिंदु नदी का उद्गम अस्थल है तो सिंदु नदी का उद्गम अस्थल मान सरोबर जील है याद रखेगा कहा है मान सरोबर जील है अगले प्रस्न के ओर चलते हैं अगला प्रस्न है भारत का सबसे उची नदी बांध कौन सा है भारत का सबसे उची नदी बांध है टिहरी बांध कौन सी है टिहरी बांध भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है तो भारत में सबसे लंबा बांध है हीरा कुंड बांध कौन सा है हीरा कुंड बांध अगले प्रस्न की ओर चलते हैं टिहरी बांध किन दो नदियों के संग पर इस्तित है अगला परसन है चिलका जील किस राजे में इस्तित है तो चिलका जील ओडिसा राजे में इस्तित है किस राजे में ओडिसा राजे में अगला परसन है रानी लक्षमी बांध अवस्तित है तो रानी लक्षमी बांध अवस्तित है बेतबा नदी पर कहां पर अबस्तित है बितवा नदी पर अगला परस्ट मेटूर बांध अबस्तित है तो मेटूर बांध तमिलनाडू में अबस्तित है नेक्स्ट है कोईना बांध अबस्तित है तो कोईना बांध महरास्ट राज्य में अबस्तित है अगला परस्ट है अलमाटी बांध किस न थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है तो थीन बांध रावी नदी पर बनाया गया है अगले प्रस्ण क्यों चलते है अगला प्रस्ण है गांधी नगर, जवाहर सागर और राना परताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है तो यह चंबल नदी पर निर्मित है किस नदी पर चंबल नदी पर अगला प्रस्ण है मेराथन अगला प्रस्ण है मैथान बाल पहारी इबं तिलया बांध किस नदी पर बनाए गया है यह बनाए गया है बड़ा कर नदी पर किस नदी पर बड़ा कर नदी पर अगला प्रस्ट मेटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है तो मेटूर बांध बना गया है कावेरी नदी पर किस नदी पर याद रखेगा कावेरी नदी पर अगला प्रस्ट है अलमाटी बांध किस नदी वर राज में बनाया गया है तो अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर करनाटक राजी में बनाए गया है कहां पर करनाटक राजी में अगला प्रस्न है नागारजुन सागरबांध भारत की किस राजी में इस्तित है तो नागारजुन सागरबान आंध परदेश राज में इस्तित है किस राज में आंध परदेश राज में अगला प्रसन है उत्तरपुर्वी भारत की सबसे बरी जील लोक्टक जील किस राज में इस्तित है भारत की सबसे बरी मीठे जल की जील है आपका बूलर जील कौन सी है बूलर जील अगला है उमियम जील किस राजी में इस्तित है तो उमियम जील मेगाले राजी में इस्तित है नेक्स्ट है परसिद लेगून जील चिलका किस राजी में इस्तित है तो चिलका ओडिसा राजी में इस्तित है नेक्स्ट है भारत में ताजे जल की सबसे बरी जील बूलर किस राजी में इस्तित है तो बूलर जम्मु कसमीर राजी में इस्तित है नेक्स्ट है लोनार जील कि में इस्थित है अगला प्रसने बिसु परसिद खारे जल की जील सांभर किस राजे में इस्थित है तो सांभर राजस्थान में इस्तित है, कहां पर इस्तित है, नेक्स्ट, बेमनाद जिल किस राज में इस्तित है, तो बेमनाद जिल आपका किरल राज में इस्तित है, कहां पर किरल राज में, कुलेरू जिल किस राज में इस्तित है, कुलेरू जिल आंद पर्दिस राज में इस्तित है, अगला है जवाहर सागर, राना परताप सागर, गांधी सागर जला से किस नदी पर इस्तित है तो ये आपका चंबल नजी पर ये तीनों किस पर इस्तित है चंबल नदी पर इस्तित है अगला प्रस्ट हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच कौन सी जील इस्तित है तो हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच हुसेन सागर जील इस्तित है कौन सी हुसेन सागर जील भारत की परसित लैगुन जील है तो भारत की परसित लैगुन जील है चिलका जील याद रखेगा चिल जील का जील नागिन जील किस राज में इस्तित है तो नागिल जील जम्मु कस्मी राज में इस्तित है किस राज में जम्मु कस्मी राज में कौन सी जील भारत के पस्चमी तर्ट पर इस्तित है तो भारत के पस्चमी तर्ट पर इस्तित है अस्ट मुदी कौन सी है अस्ट मु उचा जल परपात कौन सा है तो भारत में सबसे उचा जल परपात है आपका जोग जल परपात कौन सा है जोग जल परपात अगला है बिस्विख्यात जोग या गरसोपा जल परपात किस राजी में इस्तित है तो ये इस्तित है आपका करनाटक राजी में किस राजे में इस्तित है करनाटक राजे में अगला परसन है जोग या गर्सोपा जल परपात का नया नाम क्या है इसका नया नाम है महातमा गांधी जल परपात क्या नाम है फ्रेंड्स महातमा गांधी जल परपात जोग जल पर पात किस नदी पर इस्तित है तो जोग जल पर पात सरावती नदी पर इस्तित है याद रखिएगा किस नदी पर सरावती नदी पर धुआधार जल पर पात किस नदी पर इस्तित है तो नर्मदा नदी पर इस्तित है आपका धुआधार जल पर पात अगला है कपिल धरा जल पर पात किस नदी पर इस्तित है तो कपिल धरा जल पर पात नर्मदा नदी पर इस्तित है नेक्स है सिब समुद्रम जल पर पात किस नदी पर इस्तित है तो सिब समुद्रम जल पर पात कावेरी नदी पर इस्तित है नेक्स्ट है गोकक जलपरपात किस नदी पर इस्तित है तो गोकक जलपरपात गोकक नदी पर इस्तित है नेक्स्ट है हुन्डु जलपरपात निर्मित है तो हुन्डु जलपरपात स्वर्न देखा नदी पर निर्मित है नेश्ट है भारत में किस जलपरपात को लोकप्रिये रूप से नियागरा जलपरपात के तोर पर जाना जाता है तो ये चित्रकूट जलपरपात जाना जाता है कौन सा चित्रकूट जलपरपात अगला प्रसन देख लिजे आप एसिया का सबसे बड़ा जल परपात हुंडरू किस जगह के पास है तो ये है आपका राची के पास कहां पर है हुंडरू जल परपात जारखंड राज में परता है जो राची के पास इस्थित है निश्ट है महात्मा गांदी जल बिद्दूत उत्पाद प्लांट कहां इस्थित है ये इस्थित है जोग परपात पर कहां पर इस्थित है जोग परपात पर अगला प्रस गोकक परपात किस जिले में इस्थित है तो गोकक परपात बिलगाओं में इस्थित है कहां पर बिलगाओं में नेक्स्ट है काकोलत जल परपात बिहार के नवादा डिश्टिक में इस्थित है सहस्त धारा सहस्तर धारा जलपरपात इस्थित है तो सहस्तर धारा जलपरपात देहरादून में इस्थित है कहां पर इस्थित है देहरादून में इस्थित है अगला प्रसंद देख लिजे अगला है नील गिरी के परवतिये में आपका पायकारा जलपरपात इस्तिते कौन सा पायकारा जलपरपात अब अगले प्रस्न की तरफ चलते हैं भारत में पर्थम बहुत देसी नदी घाटी परियोजना का निर्मान किस नदी पर किया गया है तो यह आपका दामोदर नदी पर किया गया है किस नदी पर किया बरी बहुत देशिये परियोजना है याद रखेगा अगरा है परामबी कुलम अलियार परियोजना किन राज्यों के सम्मिलित परियोजना है किरल एवम तमिलाडू का सम्मिलित परियोजना को क्या कहा जाता है परामबी कुलम अलियार परियोजना अगला प्रस्ण मचकुंड परियोजना किन दो राजियों के सम्मिलित परियोजना है तो ये ओरिशा एवम आन्द परदेश के सम्मिलित परियोजना को मचकुंड परियोजना कहते हैं अगला प्रस्ण है मयुराक्षी पर्योजना से भारत की कौन से दो राजी लभानवित हो रहे हैं तो मयुराक्षी पर्योजना से पस्चिम मंगाल एवम जारखंड क्या हो रहे हैं लभानवित हो रहे हैं अगला प्रस्ण है आंद पर्देश एवम उरिशा की सम्मलित पर्यो इस्तित है पिरियार जिल बिद्धुत परियोजना । आपका किरल राज्य में इस्तित है किस राजी में इस्तित है किरल राजी में इस्तित है अगला प्रस्न इडुकी जल बिद्दुत परियोजना किस राजी में इस्तित है यह भी आपका किरल में इस्तित है अगला है सलाल जल बिद्दुत परियोजना किस राजी में इस्तित है तो यह आपका जम्मू कस्मी राज निश्ड बान सागर परयोजना से लबाणवित रज है उत्तर परदिस, मध्य परदिस और बिहार अगला प्रशन है लोकटक सकती पर योजना मनीपूर रज में अस्तित है निश्चे रिहंद बांध परयोजना से किन राज्यों की सिचाई होती है या उत्तर प्रदेश और बिहार की इससे क्या होती है सिचाई होती है अगला प्रसन है तुलबुल परियोजना किस नदी से संबंदित है तुलबुल परियोजना जेलम नदी से संबंदित है किस से संबंदित है जेलम नदी से संबंदित है अगला जो प्रस्न है भाकरा नागल परियोजना किस नदी पर निर्मित है तो भाकरा नागल परियोजना आपका सतलज नदी पर इस्तित है नेक्स्ट है आपका सरदार सरोबर परियुजना से लभानवित राज है तो सरदार सरोबर परियुजना से लभानवित राज है आपका कौन से है राजस्थान और मद्यपर्देस है राजस्थान और मद्यपर्देस अगला है सरदार सरोबर परियुजना से लभानवित राज ह गुजरात एबं महरास्ट नेक्स्ट है दामोदर नदी घाटी पर्यूजना से लवान भी दराज है यह आपका पस्ची मंगल एबं जारकन याद रखेगा पस्ची मंगल एबं जारकन अगले परस्ण की तरफ चलते हैं अगला परस्ण है दामोदर नदी घाटी पर्यूजना से लवान भी दराजी कौन से है तो वो पस्ची मंगल एबं जारकन्ड हो गया तमिल लाडू एबं किरल के स्युक्त नदी घाटी पर्यूजना है यह दोनों का जो स्युक्त नदी घाटी पर्यूजना है तो है परामभी कुलम अलीयार परियोजना है जैकवारी परियोजना किस नदी पर इस्तित निक्स्ट Mहात्मा गांदी जल विद्दुत परियोजना इस्तित यह आपका जोग परपात पर इस्तित है नेक्स्ट है कोयना परियोजना किस राजी की परमुख बहुत देशिय नदी घाटी परियोजना है तो यह महराष्ट की बहुत देशिय नदी घाटी परियोजना है अगले परिशन की तरफ चलते हैं अगला है नाथपा जाकरी परियोजना किस राजी में इस्तित है तो यह आपका हिमाचल परतिस में इस्तित है अगला परिशन है नाथपा जाकरी परियोजना किस नदी परिश्तित है तो यह आपका सतलज नदी परिश्तित है नेक्स्ट भाकरा नागल एबम स्विक्त परियोजना है यह हर्याना एबम पंजाव राजस्थान का स्विक्त परियोजना है अगला है गिरना परियोजना कहा इस्थित है तो गिरना परियोजना महाराष्ट में इस्थित है कहा परियोजना है में इस्तित है निश्ट हीरा कुंड परियोजना किस नदी के जल परभा को नियंतरित करता है यह महा नदी के जल परभा को नियंतरित करता है किसके महा नदी के जल परभा को नियंतरित करता है अगला परसन हीरा कुंड परियोजना किस राजे में है यह आपका उरिसा राज मे अगला है करनाटक में इस्तित बहुत देश्य नदी घाडी परियोजना है यह आपका तुंग भद्रा है कौन सा है तुंग भद्रा अगला है हिटकल परियोजना किस नदी पर इस्तित है हिटकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर इस्तित है किस पर घाट प्रभा नदी पर अगला है काकरा पारा परियोजना किस नदी से संबंधित है यह आपका तापती नदी से related है किस से तापती नदी से नेश्ट है उत्तर प्रदेश में रानी लक्षमी भाई बांध परियोजना निर्मी थे और धारा से quand ते नेंदो नदी परिर्फितित है यह वियुवुद्वरी किस राजे में इस्तित में इस ते किस राजे में किरल राजे में अगले प्रस्ण की तरफ चलते हैं अगला है नागा अर्जुन सागर परियोजना जिस नदी परिस्तित है वो है कौन से किर्ष्णा नदी निश्टे गंड़क परियोजना किन दो राज्यों के स्युक्त जल धारा है तो गंड़क परियोजना बिहार की स्युक्त क्या है जल धारा है अगले प्रस्ण अगला प्रस्न है नात्पा जाकरी पर्यूजना किस राजी में इस्तित है तो यह आपका हिमाचल प्रदीश राजी में इस्तित है नात्पा जाकरी पर्यूजना किस नदी पर निर्मी थै तो यह आपका सतलज नदी पर निर्मी थै भाकरा नागल एक सिंक्त पर्यूजना है तो हर्याना पंजाब रजस्थान का स्युक्त परियोजना भाकरा नागल परियोजना है अगला है गिरना परियोजना कहा इस्तित है यह महाराष्ट में इस्तित है हीरा कुन परियोजना किस नदी के जल परभा को नियंतरित करता है तो यह महा नदी के जल परभा को नियंतरित करता है अगला प्रस्थ है हीरा कुर्ण परियोजना किस राजी में है यह उडिसा राजी में है करनाटक में इस्तित भहुत देशी नदी घाटी परियोजना है यह आपका तुंग भद्रा है कौन सा है तुंग भद्रा नेक्ष्ट है हेटिकल परियोजना किस नदी पर इस्ति है अगला प्रस्न है आपका कि इड़ु की जल बिदुत पर्योजनाइ किस सराजे में इस्थी थे नागा और जूंशा गर पर्योजन metre जिस नर्दी परिश्थी थे उएकघ्रिशna परियुजना надिघ गंडग पर्योजना किंदो Rigky च्टो जल्दार है तो है आपका पर्योजना है श्रेंज भीन परत परिवर्तन है नेक्स्ट उंकिस्वर् प्राइजु न किस नदीерм में? भारत की जलवायु की सब्से महत्पून विषेस्ता कौं सी है यस्की सब्से महत्पून विषेस्ता है पबनों की दिस्टा में परिवर्तन क्या है? पबनों की दिसा में परिवर्थन तमिल नाडू में सरत कालीन बरसा अधिकांस जिन कारणों से होती है वो है तो उत्तर पूर्वी मांसून कौन सी है उत्तर पूर्वी मांसून देश के किस भाग में मांसून के अरब सागर एवा मंगाल की खारी दोनों सखाओं से बरसा होती यह आपका है पंजाब कौन सा है पंजाब है अगला परसने असम पस्चिम मंगाल तथा उरिसा राजो में मानसून पुर्व आने वाली तरित जंजाय किस नाम से जानी जाती है यह नार्वेश्टर्स के नाम से जानी जाती है अगला परसने भारत के कोरो मंडल तर्ट स्थान कौन सा है तो यह आपका मासिन राम है कौन सा है मासिन राम अगला प्रासन है मासिन राम और चेरा पुंजी अधिक बर्सा होती है क्योंकि यहां कि पहारिया किप की आकिरती की है किसी आकिरती की है किप की जम्मु कस्मिर में होने बाली सीट कालिन बशा का क्या कारण है विछोग है अगले प्रस्ट की तरफ चलTे हैं अगला है यदि भारत में करकर रेखा के अस्थान पर विश्वत रेका होती तो यहां की जल्वाई पर क्या प्रभाब पड़ता यहां पर अधिक ताप अधिक बरसा होती दोनों प्रभाब पड़ता भारत का अधिकांस भाग करकर एखा कि उत्तर में इस्तित है पर इसे एक उस्ट कटी बंदिये देश कहते हैं क्योंकि देश की जलवायू का निर्धारन उस्ट कटी बंदिय मांसून से होता है ना यही कारणने की भारत को उस्ट करती बंदी यह छेतर कहा जाता है नेक्स्ट है पूने में मुंबई से कम बरसा होती है क्योंकि यहाँ यह बिष्टी चाया में पढ़ता है किसमी चाया में पढ़ता है बिष्टी चाया में अगले परेशन की तरप चलते हैं अगला प्रसन है मांसूनी जलबायू की पर्मुख भिसेशता है बायू की दिसा में मौसमी परिवर्तन क्या होता है बायू की दिसा में मौसमी परिवर्तन भारत के उत्तर पस्चिम भाग में सीथ काल में बरसा होती है किसे तो पस्चमी भी छोबो से किसे होती है पस्चमी भी छोबो से अगला है भारत के उत्तरी मैदानों में सीथकाल में बरसा होती है ये भी होती है पस्चमी भी छोबो से अगले परस्चन की तरफ चलते है चन्नाई में जारो में बरसा होती है उत्तरपुरवी मौनसून से आमर बरसा कीया है तो बिहार एवं बंगाल में मार्च एवं अपरेल में होने वाली बरसा क्या कहते हैं आमर बरसा क्याती है क्योंकि इस टाइम आम का फल आ जाता है अक्टूबर में गर्मी का परमुकारन क्या है तम मांसून अर्वी भासा का सब्द है उत्तर पुर्भी मांसून के सबसे अधिक बरसा पराप्ट करने बला राज है आपका तमिल नाडू कौन सा है तमिल नाडू अगला परसन राष्टि ये बन निती के अनुसार पर्यावरन के द्रिष्टी से देश के कम से कम कितने परती सच्छेतर पर बनों का आपरना बस से खेती ये 33% कितने परसन 33% नेश्ट है के अंदर सरकार द्वारा नई बन निती की घोसना किस बर्स की गई थी तो 1988 पे की गई थी अगला परसने भारती ये बन सरविक्षन विभाग मुख्याले इस्तित है इसका मुख्याले आपका देहरादून में इस्तित है नेश्ट है भारत में बन अनुसंधान सं कोद एनस्तान नेरी नागपूर में इस्तित है और भारत में जिसर बन महोचब के नाम जाता है के जन्मदाता कौन है इसका जन्म जाता है के मुंसी कौन है के मुंसी नेक्स्ट है भारत में बनों की ताजा इस्थिती के संबन में रिपोर्ट कौन जारी करता है यह आपका भारतिय बन सर्वेक्षन विभाग जारी करता है जो देहरादून में इस्थित है परकिरिया है तो पेर लगाने की परकिरिया है अगला है देश में सरवादिक बन छेतर किस राज में है तो यह आपका मध्य परदेश में है किस राज में है आपका मध्य परदेश राज में इस्तित है अगले प्रस्ण की तरफ चलते हैं अगला प्रस्ण है पारिस्थितिक सं 1981 में की गई थी अगला है बनों की सुरक्षा के लिए स्वतंतरता प्राप्ति के पस्चात सरप्रथम किस बर्ष सरकार द्वारा बन निती की घोसना की गई नेश्ट है बिच्छा दादित छेतर सरवाधिक पूर्भी डक्कन में है कहां पर पूर्भी डक्कन में नेश्ट है नीलगीरी पहारियों में पेर की समानित जाती है तो टोक टोंकिया सागाउन कौन सा है टोंकिया सागाउन अगले प्रसन की तरफ चलते हैं भारत में मैंग्रो बनस्पती मुखितब पाई जाती है तो यह आपका सुंदर बन छेतर में क्या होती है यह पाई जाती है अगला परस ने देश के सरवाधिक छेतर फल पर किस परकार के बन पाई जाते हैं तो उस नादर पत जरबन है ना इंडिया में सबसे ज़़ा पत जरबन पाई जाती है देश के 100-200 cm औस बारसिक वर्षा वाले भागों में किस परकार की बन पाई जाती है ये उस नादर पत जरबन पाई जाती है नेक्स है भारत में चंदन की लकरी के लिए परसीद राज्य है ये आपका करनाटक राज्य है कौन सा करनाटक राज्य है अगला परशने 50 cm से कम औस बारसिक वर्षा वाले छेतर में समाने तक किस परकार के बन पाई जाते है ये आपका मरू अस्थलिये बन पाई जाते है नेक्स है भारत के किस भागोलिक परदेश में उश्न कटी बन दिये से लेकर अलपाइन प्रकार की बन बनस्पती मिलती है ये उत्तर की हिमालाई परबती परदेश में मिलती है नेक्स्ट है दलदली अथवा जुआर भाटा छेत्रों में पाए जाने वाले बन को क्या कहा जाता है इसे मैंग्रोब बन कहा जाता है क्या कहा जाता है मैंग्रोब बन अगला परस ने भारत में सरबाधिक महत्पूर्ण बैपसाइक बन है यह आपको उश्न कटी बन दिये अ कर्मक बन असपती कौन सी है वह आपका पतजहर बन है कौन सी है पतजहर बन भारत में चंदन की लकरी के बन सबसे एधिक निल गिडी पहारियों में यह पाय जाता है जो बन चक्रवातों के अवरोधों का कारेग करते हैं व需 बन कौन से है यह है मेंग्रोब बं कौन से हैं मेंग्गरो बन साइलेंट वेली के चरचित होने का कारण है इसका करण है जय विभीत्दा इवम सदावार बन का संग्रक्छन इसलें अगला प्रस्ण है उत्रा खंड फूलों की घाटी इस्तितो फूलों की घाटी उत्रा खंड में happens सांत घाटी सांत घाटी केरल में इस्तित याद रखेगा सांत घाटी आपका कहां परिस्तित है केरल में इस्तित है अगले प्रसंद की तरब चलते हैं अगला प्रसंद देख लिए भारत में मैंग्रो बनस्पती का सरवाधिक बिस्तार किस राजे में पाय जाता है इसका सरवाधिक बिस्तार पस्चिम मंगल में पाय जाता है भारत में परमुक बनस्पती कौन सी है यह आपका पत जर्वन है कौन सी है पत जर्वन भारत में बातों के अब्रोद हो कारे करते हैं वेवन कॉन से हैं मैंग्रोब बन आपकर्व वेली के चर्चित होने का कारण है ऑसको सदा भाषर बन का संग्रे क्षऺण दिय भूलो की घापी उत्र cosplay में सान्थ अबस्तित गाती केरल में पस्चमी घार पर पाई जाने वाले बनस्पती का परकार है सदा हरित कौन सी है सदा हरित अगला प्रस्ण है उश्न कटी बन दिये आदर सदा बाहर बन पाये जाते हैं तो यह प्रधुपी पठार छेतर में पाये जाते हैं अगला है गंगा प्रमपूतर के डेल्टाई छेतर पर किस परकार के बन पाए जाते हैं देश के सरबादिक छेतर उस नार्द पतजर बन पाए जाते हैं देश के 100 से 200 सेंटीमीटर वारसिक बरसा वाले भावों में किस परकार की बनस्पती पाई जाती है तो इसमें आपका उस नार्द पतजर बनस्पती पाई जाती है भारत मे चंदन की लकरी के लिए परसिदे राज्य है तो आपका एक करनाटक है पच्चास सिंटीमीटर से कम औसत वारसिक बरसा वाले चेतरों में समाइने तक किस परकार की बन पाए जाते हैं यहाँ पर मरू अस्थलिये बन पाए जाते हैं निश्ट है भारत के किस भावगलिक परदेश में उस्टन कटी बन पाए जाती है तो यह आपका उत्तर का हिमाले परबती परदेश में पाए जाती है निश्ट है डलदली अत्वा जुआर भाटा चेतरों में पाए जाने वाले बन को क्या कहा जाता है इसे मेंग्रोब बन कहा जाता है अगला प्रस्ण है भारत में सरबाधिक महत्पुन बेबसाइक बन है यह आपका है उश्नकटी बन यह अध सदाबहर बन निश्टे भारत में मेंग्रोब बनसपती का सरबाधिक बिस्तार किस राजी में पाया जाता है ये आपका पस्ची मंगाल में पाए जाता है किस राज में पस्ची मंगाल में अगला प्रस्ण की तरफ चलते है भारत में परमुख बनस्पती कौन सी है तो है आपका पतजर कौन सी है पतजर भारत में चंदन की लकरी के बन सबसे अधी कहां पाए जाते हैं या आपका नीलगीरी पहारियों में पाए जाते हैं अगला प्रसन जो बन चक्रबातों के अबरोधों का कारे करते हैं वे कौन से हैं वे आपके हैं मैंग्रोब बन कौन से हैं मैं ग्रोब बन अगला है साइलेंट वेली के चर्चित होने का क्या कर रहा है जैब बिवीत्ता इपम सदा बहार वन का संग्रक्षा नेक्ष्ट अगले परसन की तरफ चलते है भारत में मैं ग्रोब बनस्पती का सरबादिक बिस्तार किस राजी में पाया जाता है भारत में पर्मुक बनस्पती कौन सी है तो यह पतजर है भारत में चंदन की लकरी अगला परसन है भारत के सरबादिक चेतरपल किस परकार की मिट्टी का बिस्तार पाया जाता है तो यह जलोड मिट्टी का सबसे ज़्यादा किस पर जलोड मिट्टी का तटिये मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मिर्दा कौन सी है तो यह जलोड मिर भारत के उत्री मैदान की मिर्दा समयन तक ऐसी बनी है तो तलो चप बनी है कौन है तलो चन गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिटी कहला थी तो इसे बांगर कहा जाते है क्या कहा जाता है बांगर अगला प्रस्ण है भारत में समस्त अस्थल भाग का कितना परतिसत जलोड मिटी से ढगा है थी चोबिस परसेंट कितना परसेंट चोबिस परसेंट जलोड मिटी में जब बालू के कनों और चीका की मातरा लगबग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है तो उसे द मिट्टी का निर्मान होता है तो काली मिट्टी का निर्मान होता है रेगुर मिर्दा किस की किर्सी के लिए सरबादिक उपर उपर उपता है नेक्स्ट है किस मिट्टी में किर्सी के लिए सिचाई किया वेसकता नहीं होती है तो काली मिट्टी में किस में काली मिट्टी में भ तमिल नाडू में दो ती हाई च्छेतर पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है ये लाल मिट्टी का किसका लाल मिट्टी का अगला प्रस्ण है लेटराइट मिट्टी महत्पुन रूप से पाया जाते है लेटराइट मिट्टी माला वारता ये च्छेतरों में पाया जात उपड़ युक्त है, नेक्स्ट है, किस मिट्टी में किरसी के लिए सीचाई किया बिसकता नहीं होती है, तो काली मिट्टी में किरसी के लिए सीचाई किया बिसकता नहीं होती है, नेक्स्ट, अगले परसंग की तरफ चलते हैं, भारत में काली कपासी मिट्टी को किस अस्था पाई जाता है तेलाल मिट्टी का विस्तार पाई जाता है किसका विस्तार लाल मिट्टी का नेक्स ए लेटRE राइट मिट्टी में किस मिट्टी में लेटर राइट मिट्टी में नेक्स्ट लेटर राइट मिट्टी की समानेता अधिक बरसा वाले चेत्रों में पाई जाती है इस मिट्टी में मुक्तब मोटे अनाज की खेती की जाती है इस मिट्टी में चाय की भी किरसी होती है है नेक मिर्दा अपर्दन रोका जा सकता है तो बन रोपन द्वारा मिर्दा अपर्दन को क्या किया जा सकता है रोका जा सकता है रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम है काली मिट्टी क्या नाम है काली मिट्टी रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है तो यह सबसे ज़्यादा महारा प्रस्ट में नेक्ष्ट क्रोस्टिन की तरफ चलते हैं अगला प्रस्ट है भारत का सबसे बड़ा चाबल उत्पादक राज है यह पस्ची मंगल है कौन है पस्ची मंगल भारत में अधिक्तम किर्सी योगे छेत्र घेरने बाली फसल है तो है धान उस खादे फसल का नाम बता यह जो भारत में सबसे अधिक उपज होता है तो हो चाबल है भारत में हरित करांती किस मामले में सरबाधिक सफल रही तो गेहूं के मामले में है ना पहले नंबर पर गेहूरा सिकर नमर पर आपका चाबल रहा हरित करांती का अर्थ है किरसी के आधुनी के विडियो का उप्योग कर परती एकर फसल की उपजबढ़ाना किस राजे को भारत का धाने भंडार के रूप में जाना जाता है तो धाने भंडार के रूप में पंजाब को जाना जाता है किसे पंजाब को भारत में हरित करांती का जने किसे माना जाता है डॉक्टर एमेस स्वामी नाथन को नेश्ट है भारत का सबसे बड़ा मंगुफली उत्पादक राज है आपका कौन सा है गुजरात है कौन सा है गुजरात अगला परिसने भारत का सबसे बड़ा सोयाविन उतुपादक राज qualified मधिप्रदेस है काजु का सबसे बड़ा उत्पादक राज राज है केरल मिफ़े सबसे अधिक मातरा में केसर मिलता कहां पर है तो जमू-कसमीर में नेक्स्ट है भारत में ब्रहत्तम पैमाने पर जूट की खेती किस नदी पर की जाती है यह हुगली नदी पर की जाती है अगला परसने भारत में सरबुत्तम चाय कहां पैदा होती है यह दारजिलिंग में पैदा होती है अगला परसने भारत में सबसे ज़्यादा चाय किस रा प्राकिर्टिक रबर के उत्पादन में भारत का बिस्व में कौन सा अस्थान है ता आपका इसका भारत का बिस्व में चौथा अस्थान है नेक्स्ट अगला है तंबाकू उत्पादन में भारत का विस्व में कौन सा अस्थान है ते तीसरा अस्थान है नीली करांती किसे संब्दी थे ये मतद से उत्पादन से संब्दी थे निश्टे दूद उत्पादन भारत का विस्व में कौन सा अस्थान है ते ये पर्थम अस्थान पर ह भारत में दूधुत पादन में अगरनी राज है यह आपका उत्तर परदेश है कौन है उत्तर परदेश ओपरेशन फ्लड का संबंद है दूधुत पादन से नेश्ट है भारत में ओपरेशन फ्लड कारिकरम का परादन कब हुआ था तो 1970 में हुआ था कब हुआ था 1970 में अगला प्रस्ण है स्वेत करांती का संबंध किससे है तो दूध उत्पादन से किससे दूध उत्पादन से भारत में स्वेत करांती के जनक माने जाते हैं डॉक्टर वी कुरियन गुलाबिक करांती किससे संबंधित है जिंगा उत्पादन से संबंधित है खरित करांती खरिफ की फसल काटी जाती है तो नॉम्बर के प्रारम में अगला है गोल करांती का सम्मध की से तो आलू उत्पादन से आपका गोल करांती का सम्मध है अगला प्रस्ण है जूट सबसे अधिक कहां होता है तो बंगाल के डिल्टाई छेत्रों में नीलीगी पहारी के छितरों में किसकी खेती की जाती तो कौफी की ज़्यादा खेती की जाती है अगला प्रस्थे दक्षिन भारत में सरबादिक चाय उत्पादित करने बला राज है तो वह आपका तमिल नाडु है भारती दलहन सोध संस्थान इस्तित है ये कानपूर में इस्तित है पीली करांती किसके उत्पादन से सब्बंद है तो ये तिलहन के उत्पादन से सब्बंदी थै भारत का राश्टी एफल है तो ये भारत का राश्टी एफल आपका कौन सा है आम है कौन सा है आम है भारती कलपक्कम नामक्स अस्थान पर किसकी अस्थापना की गई है तो नावकिये उर्जा की अस्थापना की गई है अगला प्रसन है काकरा पारा परमानु सक्ति के अंदर किस राज में इस्तित है यह कूजरात राज में इस्तित है नेक्स्ट है कैगा में होता है कैगा में नावकि प्राधारित मनिकरन बिजली सेंतर की स्राजि बहती ये ही माचल पर्देश में है अगला है तालचर एवं इन और उलेखनी है यह तापिय सक्ती सेंतरों के लिए उलेखनी है भारत की पर्थम जल्बिद्दूत पर्योजना कौन सा है तो काविरी नदी पर सीव समुद्रम जल्ब पर्योजना याद रखे सीव समुद्रम पर्योजना नेक्स्ट है चूखा जल्बिद्दुत पर्योजना जो की भारत एबं भूटान की सिंग्त पर्योजना है किस नदी पर इस्तित है थी ये बांगूची नदी पर इस्तित है किस नदी पर बांगूची नदी पर अगले प्रसन की तरफ चलते हैं महात्मा गांदी जल्बिदुत परियोजना इस्तित है तो महात्मा गांदी जल्बिदुत परियोजना करनाटक में सराबती नदी पर इस्तित है नेक्ष्ट है दुलहस्ती जल्बिदुत परियोजना इस्तित है दुलहस्ती जल्बिदुत परियोजना जम्मु कस्मीर में चिन अस्थान है अगले प्रस्ण की तरफ चलते हैं भारत में पर्थम जल्बिदुत केंद्र की अस्थापना 1997 अठारो सो संतानवे में कहां की गई थी तो दारजलिम में की गई थी कहां पर दारजलिम असिया की पहली भूमिगत जल्बिदुत परिजना भारत के किस राजी में इस्तित है तो यह हिमाचल परदेश में इस्तित है किस राजी में इस्तित है आपका हिमाचल परदेश राजी में इस्तित है अगले प्रस्म की तरफ चलते है महात्मा गांदी जल्बी दूद परिजना इस्थे थे करनाटक में सराबती नदी पर दुलहस्ती जल्बी दूद परिजना इस्थे थे तो जम्मू का सिर्म में चिनाम नदी पर लोक्टक जल सकती परिजना इस्थे थे मनिपुर में पबन उर्जा उत्पादन में भावरत का विश्व में कौन सा स्थान है तब पांचमा अस्थान है अगला परस्ण है भारतिए खानिच पदार्तों का बंडारगिरी कह लाता है तो ये कह लाता है छोटा नागपूर का पठार है ना करनाटक राजी में इसतिद बाबा बुदन की पहाड़ियां किस खनिच के उत्खाणन के लिए परसीदे ये लोह ऐस के लिए परसीदे नेक्स टै भारत में सरबादिक लोहा उत्पादर करने बाला राज है तो उरिसा कौन है उरिसा भारत में पाए जाने बाला अधिकान्स law as किस परकार का है तो हमें टाइट है किस परकार का है हमें टाइट है अगला प्रसंद देख लेजे जावर एबं रामपूरबा आगूचा रामपूरा आगूचा खनन चेतर किस राजय से संबंदित है यह सीशा जस्ता से रिलेटेड है भारत का सरवादी की जस्ता के लिए परसिद है ते अबरक के लिए परसिद है अबरक के उत्पादन में भारत का विस्स में कौन सा अस्थान है ते अब इसका पर्थम अस्थान है ना पर्थम अस्थान है अगला परसन है भारत में सरवत्तम स्रेनी का संगमरमर किस अस्थान से पाया जाता है यह मकरान किस राज़ में इस्तित थे आपका करनाटक में इस्तित थे भारत के किस राज़ में विशु का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार है ये आपका किरल में है कहां पर है किरल में है अगला परसन है टंगस्टन उत्पादन के लिए परसीद डेगाना खान किस राज़ में इस्तित थे राजस्थान में देश के कूल कूला उत पादर में जारखंड की भागेदारी है 40 पर सन्ट कितना है 40 पर से पर सम्Le angryह और भारत में वह खनन किस्छान पर किया ग्या देख लेख्लिय में खनन किया जाने वाला परमुखमि 지 commandments से लिगनाइट है कौन सा है लिगनाइट है अगले प्रस्ण की तरफ चलते हैं अगला प्रस्ण देख लिए भारत में सबसे अधिक कोईले के भंडार है तो दामोदर घाटी में कहां पर है दामोदर घाटी में अगला प्रस्ण आपका पस्ची मंगाल में रानी गंज का संब बाद में इस्तित है निश्टे किस नदी घाटी को भारत का रूर कहा जाता है तो भारत का रूर कहा जाता है दामोदर नदी घाटी को है ना संचित भंडार एम मुतपादन की द्रिष्टी से भारत का सबसे बड़ा कोईला च्छेतर है दामोदर घाटी कोईला च्छेतर पर किया था डिग बोई में तेल इबम पराकिरते गैस आयो की अस्था अपना कब हुई तो 1956 में हुई काई कालूर खनीच तेल छेतर किस नदी घाटी छेतर में इस्तितिति ये कृष्णा गोदावरी नदी घाटी छेतर में इस्तितिति अगला परसने भारत की सबसे यूरेनियम खान कहां इस्तिति ये जादू गोड़ा में इस्तिति ये जादू गोड़ा में नेक्स्ट है बैला डिला किस के लिए परसिद है ये लोहयस के लिए परसिद है खेतरी किस के लिए परसिद है तामबा के लिए परसिद है भारत में अंकलेस्वर किस के उतपाद के लिए जाना जाता है तो पेट्रोलियम कुत पहदन के लिए जाना जाता है निक्स्ट है पनियान तथा इरूला जन जातिया किस राजे में निबास करती थी किरलाज में निबास करती है निक्स्ट है दफला तथा सिंखपो जन जातिया किस परदेश में पाई जाती है अगल राजस्थान से मुंड़ा जंजाती कहा निवास करती है ति यह जारखन में निवास करती है कुगी जंजाती के लिए लोग रहते है कुगी जंजाती के लोग मनीपूर में रहते है निश्टे गारो खासी जेंतिया जंजाती है किस छेतर में निवास करती है में घाले में तोड़ा जन जाती कहां पाई जाती है ते नीलगीरी पहारियों में पाई जाती है अगला प्रसन जारखन राजी की सबसे बरी जन जाती है तिया आपका कौन सी है संथाल है कौन सी है संथाल अगला प्रसन है गारो जन जाती मेघाल है बोडो निवास करती है गारो पहारी में गद्धी लोक निवास करती है, माचल परदेश की छेत्र वे, भील जन जाती पाई जाती है, महराष्ट में, भारत की सरबादिक बरी जन जाती है, आपका गोंड है, बिरहोर का साबदिकर्थ है, जंगल का आदमी, धूम कुरिया जन जाती की समाजिक संस्ता अराव है, क्या ह केमा में वह आप दखी लिए अपने स्क्रीण पर है चेंच्प किस पर देस में निलगिरी sniff छ में जाडल राजी की सबसे बरी जंजाती है आप कौन्स पर कि इस तो आपने देखी लिया अगला प्रश्ण है नासिक किस नदी के किनारे इस्थित है ना मारि का दो इसम्राज क्रों को सेक्षा Scanking के थो अगला दोस परुपूर सुश्व Commission लेख है नााशिक कुदाबरी नननीके तटपर इस्तित है जौनपूर किस नदी के तटपर इस्तित है अगला परसन की तरफ चलते है अगला है गंगा नदी के किनार इस्तित सबसे बड़ा सहर है कानपूर कौन है कानपूर एस्टिल सिटी राउर केला किस नदी के तटपर इस्तित है अगला है अगला है अगला है गंगा नदी के तरपरिस्तित पर्मुक्सार कौन है तक गंगा नदी के तरपरिस्तित पर्मुक्सार है हरी द्वार, कानपूर, इलहाबद, वारानसी, पटना, मुंगेर, भावलपूर, स्रलंका इस तरह से यह बहतरीन मेराथन क्लास मापतु आपका complete revision हुआ, आप इस क्लास मिट अबतागी लिट्चे हिंद